दोस्तों अगर आप भी सफर जा रहे हैं जाने वाले हैं किसी भी देश से अगर आप जा रहे हैं इंडिया पे सफर करने वाले हैं इंडिया के लिए दोस्तों तो आपको पालूम होना चाहिए कि आपको Self-Declaration Form of Compass सरीक कर दिया गया आएगा जाने पहले आपको Self-Declaration Form भरना ही पड़ेगा दोस्तों नहीं तो बाद में आपको एरपोर्ट पर भी प्रॉब्लम हो सकती है कि दोस्तों तो यह Self-Declaration Form कैसे भरना आएगा आज की वीडियो इसी पर होने आलिए बहुत ही आसान तरीके से आप यह सकते हैं अपने ही mobile से कुछ नहीं करना आएगा step by step मैं आपको बताऊंगा वीडियो पर बने रहीएगा बिल्कुल skip मत करेगा तो चलिए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ आप पताते हैं आपको कैसे यह form भरा जाएगा है कि सबसे पहले दोस्तों करना क्याएगा Chrome ब्राउजर में आपको आजाना आएगा तो मैं Chrome ब्राउजर में आने के बाद में दोस्तों आपको यहां पर सिंपली सर्च बार में सर्च कर लेना आएगा कि यहां पर उपर देख रहेंगे यहां पर सव आयगे करना ऐगा एगा तो सर्फ कर ले कि या पर देख सकते हैं सीठ्थ उपर आली स्ट्पर सब्सक्राव है उपर और देख सकते हैं सकते हैं साइड में लिखा होगा यहां पर देख सकते हैं यहां पर आपको क्लिक करना है यहां पर जैसी क्लिक करेंगे तो आपको सामने सकते हैं यहां पर आपको सबसे पहला ओपर सबसे पहला है जो फूल नेम यहां पर आपको अपना फूल नेम भर देना है जो कि आपके पास्पोर्ट पर लिखा हुआ है यहां पर देखी यह बता रहाएगा ब्रेकेट में है अज़ पर यूर पास्पोर्ट तो दोस्तो यहां पर आपको अपना इंटर नेम कर देना है तो चलिए मैं फूल फट फट भर दे आपको दिखा रहा हूँगा तो आप जो भरिएगा तो चलिए मेरा हो गया नाम हो गय दोस्तों आज यह सेकंड नंबर पर यह देखिए पूछ रहेगा डेट ओप बर्थ और जेंडर इसको बनने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले यह वाला एरो देख रहेंगे इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप अपना जेंडर देख लीजिए गा तो यहां पर जैसे कि आ यहां पर दो बॉक्स बंक आहेंगे तो यहां से अफ अपना मंत देख लिएंड हाट वाले से को यहां से मैंने जून और सेकंड वाले आपका एर है देख लिए है जो भी आपकी हो डेटो पर उसको आप यहां। आप डाल दिए उसके बाद आप तारीक ले लिए इसके बाद यह आ गया यहां पर उसके बाद आपको नीचे आ जाना एगा दोस्तों यहां पर आपको देखिए पूछ रहेगा फ्लाइट नंबर यहां पर आपसे पूछ रहेगा फ्लाइट नंबर आपका जो भी फ्लाइट नंबर इसे हुए आप टाल दीज़ेगा तो मैं मैं फ्लाइट नंबर डाल देता हूँ इवने फ्लाइट नंबर डिया यह मैं आपको समझाने के लिए अशी डाले दे रहो हूँ यहां पर आपको जो भी सीट नंबर आपको डाल देना है कि यह मैंने दोस्तों मेरा सीट नंबर हो गया उसके बाद दोस्तों ज्यान दीजेगा एक चीज मैं बता दूँ आपको यह ना नंबर नहीं भरना है यहां से आपको इंडिया देख लेना है यहां से आपको इंडिया देखके उस पर क्लिक कर देना है यह आ गया इंडिया इंडिया पर क्लिक कर देना है उसके बाद में दोस्तों आपको नीचे आ जाना है यहां पर देखिए माग रहा है पासपोर्ट नंबर आपका जो भी पासपोर्ट नंबर हो उसको यहां पर आप के बाद में दोस्तो यहां पर देखिए बेड़ की इसको कैसे डालनाया इखा दोस्तों कैसे बनानाया एके ऐसी इसमेने एक कोटिकुलर वीडियो बनाके डाल रखिए देखिए ऊपर साइड में और आई बटन आ रहा होगा उस पर klik करके आप वो वीडियो को देख के बड़ी ही आ राआ आब से आसानी सी जो है PDF फाइल बना के डाल सकते हैंगे दोस्तों बना सकते हैंगे वो आई बटन पे जा के आप देख लिजेगे हैं यह बनानी है PDF और एक MB की मैंने असान तरीके से बताया है उसके बाद दोस्तों को जब आप बना लें गे तो उसके बाद करना क्या है आपको सिंप्ली इस बॉक्स पर एक लिए करना है जहां पे लिखा अपलोट फई जैसी आप इक यहां पर डाल दीजेगा simply यहां पर आप जो है वो डेट आप डाल दीजेगा उसके बाद दोस्तों नीचे आजए यहां पर देखे पूछ रहेगा country of departure कि किस country से आप departure कर रहेंगे उस country का नाम डाल दीएगा जाने कि जिस country से आप जा रहे हैं इंडिया के लिए उस country का नाम यहां पर डाल दीज़ है तो जिसे कि मैं एरोपा से टिया है सलेक्ट कर लेता हूं सौदी से जा रहा हूं है इंडिया के लिए तो मैं आपको कि कुछ रहे हैं कि आप कि यहां पर तो या लिए कर लिए आपका जैसका से भी जा रहे हैं इस country दिया आप है यह सेलेट कर लिए गांग धिए पूछ राएगा आप से यह आप से है कि हा ने कर दिया ही तो जैसी आपकी वाइट हो अगर करेंटिं हो तो यहस करिए का होना चाहिए दोस्तों यहां पर आपको वह अपलोड कर देना ठीक उसी तरीके मैंने बताया वीडियो बना रखी है आई बटन आ रहा होगा उसके आप क्लिक करके देख लेज़ेगा एक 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 मतलब कैसे बनाते हैं पीडिया फाइल मैंने बना वीडियो बना के डाल रखी हो यहां पर देखिए नीचे आजएंगे उसके बाद दोस्तों यहां पर पूछ रहेगा दोस्तों डेट आफ और आपको डाल देना है पर दोस्तों आप नीचे आजएंगे तो यहां पर देखिए फिस में मांग रहेगा अप्लोड वैक्सिनेशन साटिविकेट आपका जो भी वैक्सिनेशन साटिविकेट होगा दोस्तों उसकी पीडिया फाइल एक एमबी की बना के यहां पर आपको डाउनलोड कर देना है आप कुछ नहीं करना आएगा आपको बहुत ही आसान तरीका है मैंने पहले ही बता रखका है आपसे वीडियो बना रखकी है कैसे पीडिया फाइल बनानी एकमबी की जाके आई बोटन पर जाके देख सकते हैं आप लोग उसके बाद दोस्तों यहां पर दिखा रहाएगा देट अफ फाइनल डोज और वेक्सिन आपको आखरी डोस कब लगी थी वो डेट आपको ही अपने उसी सदिखेट फॉर्म से देखके डाल देएगी जो आपका वएक्सिन सप्मेश्य फाइनल डोस कब लगी है वह बाद आपको यहां पर डाल देना है उसके बात में दूस और अदयार धे डालने बाद दोस्तों यहां पर आ जाएंगे तो अपका फ़स्ट एरपोर्ट कौन सा पढ़ेगा आपका दिलीस पढ़ेगा मैं पढ़ेगा लखनौ पढ़ेगा चन्नाई पढ़ेगा तो जो भी आप इंट्री जहां पर जिस भी एयरपोर्ट पर करने वाले हो ओस यहां पर क्लेंगे लए बहुत सारी धोड़ा तू यहांसे मैं लखनुझ जाना मेरे इंख से डिर्ट तो मैं सीधा लखनँ हम इसके बाकि देखर यहां पर दोस्तों को पूछ रहेगा बता दूँ है आपको यहां पर दोस्तों पूछ रहेगा first airport of entry state तो यहां पर देखके दोस्तों जैसी मैंने उपर जो है यहां पर देख सकते हैं जैसी मैंने लखनौ सेलेक्ट किया हैगा उसने देखिए यहां पर उत्तर पड्रेस आटोमेटिक ले लिया तो जैसे कि आप भी एक क्लिक करेंगे तो आटोमेटिक आपका स्टेट जो है यहां से वह ले लेगा उसके बाद दोस्तों नीचे आ जाईए यहां पर दोस्तों पूछ रहेगा आपका full address पूछ रहेगा full destination house number तो यानि कि आप अपना address house number अगर हो तो house number के साथ में अपना address यहां पर डाल दीज दाल दीजेगा वही चीछ उसके बाद दोस्तों जिसीन नीचे आ जाएंगे थोड़ा यहां पर देखिए पूछ रहा है final destination तहसील आपकी तहसील कौन सी है तो दोस्तों तहसील जैसे कि आपकी जो भी तहसील हो डाल दीजिए मेरे लखनव लगती है तो मैं यहां पर लखन सब्सक्राइब कर देना है जैसे कि मेरा स्टेट उत्तर प्रदेश है तो मैं यहां से सलेक्ट कर लेता हूं उत्तर प्रदेश आपका कोई भी स्टेट हो वह आपको यहां से सलेक्ट कर लेना है उत्तर प्रदेश उसके बाद दोस्तों यहां से देखिए पूछ रहे है यहां परखनों देख लेता हूं कि यह दोस्तों मैंने अपना लखन कोट डाल दिएगा आपके जो भी आपको नीचे आ जाएब दोसके बाद दोस्तों दोनमर मांग रहांगे अपका फोन न्वर यहां पर अपना phone number डाल दीजेगा देख सकते हैं यहां पर दो phone number डाल दीजेगा अगर दो ना भी हो तो मुझके लिए एक ही डाल दीजेगा लेकिन दोनों डाल देंगे तो ज्यादा सही रहेगा form आपका complete हो जाएगा उसके बाद दोस्तों यहां पर जैसी नीचे आएंगे दोस्तों यहां पर देखे मांगरा email id दोस्तों एक email id आपको डालना होगा दोस्तों जो email id जो डालेंगे तो जब आप यह form submit करेंगे तो इसी email id पर आपका message आएगा email आएगा वो आपको समाल कर रखना है या उसकी photocopy करा लेना आएगा दोसी आप ही के email पर ही message आएगा कि आपको पता चल लगेगा कि आपने जो है करा लिया आएगा और जो है आपके email पर जो है email आजाएगा email id पर उसके बाद दोस्तों नीचे आप आएंगे तो यहां पर आपको देखे मांग रहेगा यहां पर पूछ रहेगा दोस्तों आपको कोई fever या किसी तरीके कोई symptoms नही है अपने हिसाब से आप देख लिएगा उसी साफ से आपको कर लेना है उसके बाद दोस्तों जैसी आप थोड़ा नीचे आएंगे यहां पर देखिए यह पूछ रहेगा आप से आपके कोई जो है मतलब कि कोई सरी सारीरिक कोई दिक्कत तो नहीं है जैसे कि diabetes है या कोई भ भर दूँगा मैं सब पर यहां पर नो नो कर दूँगा उसके बाद दोस्तों नीचे आजीए कि आप यहां पर देखिए पूछ रहेगा डिटेल्स ऑफदा कंट्री विजिट्स इन लास्ट फूटिन डेज तो दोस्तों आपको सिंपली करना क्याएगा पूछ रहेगा कि चौदा दिन आप किस कंट्री में रह के आएंगे तो सिंपली आपको करना क्या यह साइड में एरो देख रहेंगे बॉक्स में यह इस पर का रहे हो वहां से आपको अपना देख लेना है तो जैसे की मैं साथी अरब से जा रहा हूं तो मैं यहां पर साथियरा democrat कर लूँगा तो यह मैं एकसे सेलेक्ट कर लिए यहां से पाई कि अब्सक्राहिए यहां पोछ रहे दोस्तो हाव मैंधि पैसेंजर और ट्रेवलिंग यहां पर कितने पैसेंजर ट्रैवल कर रहेंगे यह दोस्तों अनके लिए जैसे की बहुत से होता हैं जो फाइमिली के साथ जाते हैं तो यह आप अपना उस रिसाथ से प्लस माइनस कर सकते हैं, उसके बाद में दोस्तों यह कुछ terms condition हैंगे देख सकते ह于 याँ को यह आपको यहँ पर कलिक कर लेना है इनको agree कर लेना हैगा, use terms condition, तो यह benन्यuk sencillogen है, इसके बाद में दोस्तों आपको करना क्या हैगा आप नीचे आ जा जाएएगे यहां पर देखिए पूछ रहेगा दोस्तो संबित करने को मांग रहेगा सिंपली आपको कुछ नहीं करना हैगा सीधा यहां पर आपको संबित कर देना हैगा और आपका फॉर्म रेडी हो गया और जैसी इसको संबित करेंगे तो आपके जो अपने जो जीमेल आईडी भी भर सकते हैं अपने मोबाइल से ही सेल्फ डिक्लिडेशन फॉर्म यानि की एयर सुद्धा दोस्तों वीडियों पूसाना यह तो लाइक करेगा सब्सक्राइब करेगा पेलाइक तबाकर पॉल्पर कर दीने उससे आदे विडियों को नोटिक केशन आपको साइस बेसाइब करेगा थीनल पॉल्पर करेगा no